मैं Dr. Sheelu Srivastav आज आप लोगों को भेड़ बकरी में एक ऐसे बीमारी के बारे में बताएँगे जिसके होने से बकरी तीन चार घंटे के अंदर मर जाती है। तो ये एक बहुत ही बड़ा गंभीर बीमारी है। तो आज आप लोगों को फड़किया बीमारी के बारे में बताएँगे। इनसे, इसे जो है इंटोटॉक्सीमिया नाम से भी जानते हैं। और ये जब बीमारी हो जाती है तो इसमें क्या होता है कि शरीर में कंपन होता है, फड़किया हो जाता है और बकरी तीन चार घंटे के अंदर मर जाती है। तो ये बीमारी अधिकतर वर्षा ऋतु में फैलती है और जब अचानक चारे दाने में परिवर्तन होता है तो इस समय जो है ये प्रोटीन युक्त हरा चारा पशु ज़्यादा लेने लगता है। और अगर ध्यान से देखें तो इसके शरीर में कंपन होता है, कंपन होता दिखता है और इसी से इसे फड़किया रोग कहते हैं। तो ये बीमारी होने से पशु तीन चार घंटे के अंदर मर जाता है और बरसात शुरू होने के पहले या तीन माह के ऊपर सभी भेड़ बकरी को इसका टीका ज़रूर लगवाएँ। एक बार लगवाएँ और फिर बूस्टर खुराक पंद्रह दिन के बाद ज़रूर दें। अब देखते हैं कि ये बीमारी हो जाती है तो क्या लक्षण करता है पशु। तो यह एक विषाणु रोग है बकरियों का, ये एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलता है। तो पहले शरीर के ऊपर दाने निकल जाते हैं, तेज़ बुखार आता है और नाक, कान, गला, थन, अन्य भागों में लाल लाल चकत्ते पड़ जाते हैं और बकरी क्या होती है, दाना चारा खाना बंद कर देती है, मांसपेशियों में खिंचाव होता है और पशु उत्तेजित होकर कूदता है। इससे क्या होते हैं, बकरी बकरे जो है अधिक परेशान रहते हैं, दाना चारा खाना जुगाली करना बंद कर देते हैं और सर को दीवार से या खंभे से टकराते हैं। बेचैनी होने के कारण पशु घूमता रहता है और दांत ध्यान से देखें तो किटकिटाता रहता है, तेज़ बुखार आता है और मुंह में लाल हो, मुंह में जो है दाना होने के कारण लार टपकाता रहता है। अब रोग से बचने के लिए क्या करें, वर्षा ऋतु से पहले टीका लगवाना चाहिए और बीमारी होने पर जो है बायोटिक्स, एंटीबायोटिक्स का प्रयोग करें और अन्य बकरियों से अलग रखें। रोगी बकरी के शरीर को फिटकरी या लाल दवा से धोने, धुलें या ग्लिसरीन लगाएं, ग्लिसरीन। और वर्षा ऋतु के पहले और बसंत के, बसंत ऋतु के प्रारंभ में अपने भेड़ बकरी को पॉलीवेलेंट नाम का टीका ज़रूर लगवाएं और बीमारी ठीक होने के बाद भी अन्य बकरियों से इसे दूर रखें। तो यह है फड़किया रोग बीमारी का लक्षण और उपचार।